सारा इसमें हाथ से काम किया गया है कोई भी CNC मशीन का हम अपने प्रोडक्ट में यूज नहीं करते हैं देखकर यह आप अंदादा लगा सकते हैं इसकी डैप्ट का इसकी कार्विंग का इसकी ब्यूटी का बनाई यह नीचे भी आप देखेंगे पूरा कार्विंग का काम किय सब्सक्राइब करते हैं जैसे कि आप सब्सक्राइब करने की मुझे जरूवत नहीं है जादा क्योंकि यह अपने आप में खुद एक कला है और खुद एक तारीफ है जो आपको दर्शार रही है कि इसकी ब्यूटी क्या है और इस तरह की लगजरी बैट बनाने में स्टार इंटरफाइब को महारत हासिल है यह बनाया गया है टीक वूड के अंदर टोटली हैंड क्राफ्टेड है सारा इसमें हाथ से काम किया गया है कोई भी CNC मशीन का हम अपने प्रोड़क्ट में यूज नहीं करते हैं और आप द हैड बोड देखकर यह आप अंदादा लगा सकते हैं इसकी डैप्ट का इसकी कार्विंग का इसकी ब्यूटी का और जो हाई ग्लॉस का फिनिश है उसको और ज्यादा खुबसूरत बनाता है यह आप शेंपन गोल्ड देख सकते हैं जो कि एक अलगी तरह का गोल्ड है और बहुत ही लगजरी गोल्ड है और यह कभी खराब ना होने वाला एक कलर है और जादा आखों में ना चुबने वाला कलर है क्योंकि जादा गोल्ड भी आखों में चुपता है इधर आप देखेंगे इसकी जो छोटी साइड है जो हैड फूट बोर्ड है वो भी आप देखे इसमें जो बटन लगाएंगे गोल कलर की अपने बटन लगाएं ताकि ये बैड के कलर से मैच हो जाए और इधर आप देखेंगे इसकी बहुत ही लगजरी साइट टेबर लगई है जो की जो की बहुत ही जबर्दस तरीके से बनाई यह नीचे आप देखेंगे पूरा कार्विंग का काम किया गया है बहुत ही अच्छी कला कारी इसमें दिखाई है और सिल्वर फिनिश जो उपर से की जाती है वो स्कॉर जाधा खुबसूरा बनाती है और इस तरह की उनिट बनाने के लिए शुरूर से ही जाना जाता है यह विदाउट बॉक्स वाला बैड है इसका जो मैट्रस साइज हमने रखा यह उसकी विदे है और इदर हमने एक बैडरूम चेयर रखी है जो की हमने केई बार बनाई है इसमें डिफेरेंट डिफेरेंट कलर में गोल्ड में भी बना जो की बहुत ही special है और इस तरह की special काम के लिए star enterprise जाना जाता है और जो हम इसमें form भी लगाते हैं बहुत ही जबरदस्त और high quality की form लगाते हैं जो की 10-10-15-15 साल ये कहीं नहीं जाती है उसके बाद आपको सिर्फ form change कराने की जरुवत पड़ती है और इस तरह की luxury bed की अगर आ हैं चाहिए आप इंडिया में हैं चाहिए इंडिया से बाहर हैं आपको delivery हर जगा मिलेगी हर जगा प्रौइड कराएंगे क्योंकि हम export भी करते हैं हमारे product export भी बहुत जाते हैं और पूरे इंडिया में तो जाते हैं हमारी भारत की kla और इस इस color करती को ही बनाने के लिए सहरनपूर जाना जाता है और इसी कला करती की वज़े से फेमस है और इस तरह के लकडी के आर्ट हमारे यहां बनाए जाता है जो कि सदियों से चले आ रहे हैं और जैसे कि आप देखते ही होंगे अब नहीं नहीं कला करती आ रही है पहले तो पुराने डिजाइन के फनीचर चलते थे अब कार्विंग के यूग में सहरनपूर उतर गया है यह हमारे इंडिया की कला है इंडिया की आर्ट है जो कि हमारे इंडिया को फेमस बनाती है और हमारे इंडिया का नाम रोशन करती है वर्ल्ड वाइड सो मैं आशा करता हूँ आपको इस तरह के product अचे लगते हूँ जदे जदे हमें like किया किजिए comment किया किजिए share किया कीजिए ताकि हम इस तरह के product आपके लिए बनाते रहें हमेशा लाते रहें luxury item सो मैं फिर हाजर हूँगा एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूँ बबाई धन्यवाद टेक केर